हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ sooji ka hlwa bnane ki बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी। देखिए, आज मैं आपको बताऊंगी सही माप के साथ sooji ka hlwa बनाना। तो sooji ka hlwa हमारे सारे फेस्टिवल्स पर ज़्यादातर बनता ही है, जैसे कि अब नवरात्रे आ रहे हैं, अष्टमी पूजन होगा उसमें भी, और पिन्नी होती है माता की तो उसमें भी। बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने एक कटोरी सूजी ले ली है, कटोरी थोड़ी सी खाली है, तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ चीनी। चीनी मैंने थोड़ी सी बड़ी कटोरी में ली है और ये फुल कटोरी चीनी ली है मैंने। ये मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं थोड़े से, जो भी मेरे पास अवेलेबल थे। देखिए, मैंने पिस्ता ले लिया है थोड़ा सा कटा हुआ, थोड़ी सी किशमिश। किशमिश मुझे सूजी के हलवे में बहुत ही अच्छी लगती हैं। और थोड़े से मैंने बादाम ले लिए कटे हुए। अब मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है, इसमें चढ़ा लूँगी देसी घी। अब देखिए, मैंने एक कटोरी ही देसी घी लिया है, जितनी सूजी लेनी है उतना ही घी। अब अगर अब मैं आपको माप में बताऊं तो जैसे कि आपने एक किलो sooji ka hlwa बनाना है तो एक किलो सूजी में एक किलो देसी घी, दो किलो चीनी और चार किलो पानी का यूज करना है। देखिए, अगर आप मीठा थोड़ा कम खाते हैं तो आप डेढ़ किलो चीनी भी यूज कर सकते हैं। अभी घी हमारा गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे हम अपनी सूजी। देखिए, अगर आपकी कढ़ाई हल्की थल्ली की है तो इसे बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर भूनना है, और अगर आपकी कढ़ाई हैवी थल्ली की है तो मीडियम फ्लेम पर इसको भून सकते हैं, लेकिन इसको भूनते हुए बराबर चलाते रहना है। अभी जब तक हमारी सूजी भुन रही है तब तक हम अपनी चाशनी भी तैयार कर लेते हैं। तो दूसरी गैस पर मैंने एक भगोना रख दिया है और उसमें डाल दूंगी मैं चार गुना पानी। जितनी मैंने सूजी ली है उससे चार गुना पानी। तो उसी कटोरी से मैंने चार कटोरी पानी डाल दिया है और जो डेढ़ कटोरी चीनी है मैं वो डाल दूँगी। देखिए, यहाँ मैं डेढ़ गुना चीनी का यूज कर रही हूँ। तो अब चाशनी को एक कोई तार की या किसी गाढ़ी होने की ज़रूरत नहीं है, जब तक चीनी अच्छे से मेल्ट होती है तब तक हमें चाशनी को पका लेना है। ये देखिए, हमारी चाशनी अच्छे से पक गई है तो गैस को बंद कर देंगे। चाशनी अब तैयार है। तो चलिए, सूजी को बीच में एक दो बार भी चलाते रहना है और जब चाशनी तैयार हो जाएगी उसके बाद तो लगातार चलाते हुए इसको भून लेना है। तो अब जब तक ये गोल्डन होती है तब तक हम इसे भून लेते हैं। देखिए, जब ये गोल्डन हो जाएगी तब ये घी छोड़ने लगेगी और इससे खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। तो तब हम देखेंगे कि हमारी सूजी चाशनी डालने के लिए तैयार है। अभी देखिए, कलर इसका थोड़ा सा चेंज हो गया है। इसी तरीके से बराबर चलाते हुए इसको भून लेना है। अभी मैं आपको दिखा दूंगी जब ये गोल्डन हो जाएगी। देखिए, सूजी को बहुत ही अच्छे से भूनना है, क्योंकि जब अगर आपकी सूजी थोड़ी सी भी कच्ची रह जाएगी तो वो घी नहीं छोड़ेगी और हलवे में फिर वो टेस्ट नहीं आएगा जो प्रॉपर हलवे में आता है। अब देखिए, ये हमारी सूजी प्रॉपर गोल्डन हो गई है इस तरीके की। इसका हलवा परफेक्ट बनता है। इसने घी भी अच्छे से छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें चाशनी डाल लेते हैं।
अब धीरे धीरे करके इसमें थोड़ी थोड़ी चाशनी हम डालते जाएंगे। देखिए, चाशनी डालने के बाद एकदम से ये बहुत ही ज़्यादा पतला हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे ये उबाल आएगा इसमें वैसे वैसे हमारा हलवा गाढ़ा होता चला जाएगा, क्योंकि सूजी बहुत फूलती है और अगर पानी इसमें कम रह जाता है तो हमारा हलवा सूखा सूखा बनता है, जो कि खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो परफेक्ट माप के साथ जब हम sooji ka hlwa तैयार करते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अभी देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे इसमें उबाल आ रहा है वैसे ये गाढ़ा होता जा रहा है। जब sooji ka hlwa हमारा ठंडा हो जाता है तो वो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, तो इसीलिए जब इस परफेक्ट माप के साथ हम हलवा बनाते हैं तो वो हलवा हमारा एकदम खिला खिला बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए कलर भी कितना अच्छा आया है हमारे हलवे का और ये गाढ़ा भी हो गया है। कुछ ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, तो इसीलिए इसे इसी तरीके का बनाना है। ये हमारा हलवा अब तैयार है, तो अब हम इसे निकालेंगे एक अलग बर्तन में, क्योंकि जैसा कि मैं आपको बताती हूँ कि लोहे की कढ़ाई कलर छोड़ देती है, तो इसीलिए हलवे का कलर चेंज ना हो जाए, इसलिए मैंने निकाल लिया है एक स्टील के बर्तन में हलवा और उसमें डाल दूँगी अपने ड्राई फ्रूट्स। आप चाहें तो इसमें कटा हुआ गोला या नारियल भी यूज कर सकते हैं और किशमिश भी, जो भी आपको पसंद है आप वो ड्राई फ्रूट्स हलवे में यूज कर सकते हैं। अब ड्राई फ्रूट्स डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी और फिर निकाल लूँगी इसे एक सर्विंग बाउल में सर्व करने के लिए। देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, कलर भी बहुत अच्छा आया है, हमारा हलवा तैयार है। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए इस तरीके से हलवा बनाना। अब निकाल लूँगी मैं एक सर्विंग बाउल में। ये देखिए कितना अच्छा हलवा हमारा तैयार हुआ है। तो आज की ये रेसिपी मैंने शेयर की आप सभी लोगों के साथ अपनी सासू माँ के हाथ की। मेरी सासू माँ हलवा बहुत ही अच्छा बनाती हैं, तो मैंने हलवा बनाना उन्हीं से सीखा है और उन्हीं की रेसिपी आज मैंने आप सभी के साथ शेयर की है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you so much guys.